Good morning student. Today our topic is capturing children perception on food, work, play, midday meal etcetera. बच्चों की खाने और कार्य मध्यांतर भोजन के प्रति रुचि, यानी कि बच्चों की भोजन, वर्क, खेल और मध्यांतर भोजन के प्रति रुचि कैसी है। भोजन भोजन जीवन के लिए एक आधारीय आवश्यकता है। भोजन ही शरीर का पोषण करता है। मनुष्य को जीवित रहने के लिए जैसे वायु, जल, प्रकाश की आवश्यकता होती है, वैसे ही हमें भोजन की आवश्यकता भी होती है। भोजन मनुष्य की जीवन की प्राथमिक आवश्यकताओं में से एक है। मनुष्य लिविंग थिंग्स है, जैसे भोजन शरीर, मनुष्य का शरीर जीवी यांत्रिक मशीन की तरह है जो भोजन की सहायता से विकसित होता है तथा वातावरण के विभिन्न तत्वों से भोजन हमारी सुरक्षा करता है तथा भोजन ही हमारे आंतरिक और बाह्य फिटनेस को बनाए रखता है। मनुष्य मनुष्य शरीर निरंतर कार्य करता है, अतः कुछ आंतरिक और बाह्य जो रिबिल्ड करने के लिए टिश्यू सेल डैमेज होते हैं वो सारा भोजन उन चीज़ों को रिबिल्ड करता है। अब हमारा क्वेश्चन आता है कि बच्चों की भोजन के प्रति कैसी प्रतिरुचि है। ज़्यादातर सामान्यतः तौर पर यह देखा गया है कि प्रेजेंट टाइम में जितने भी बच्चे हैं वो भोजन के प्रति रुचि नहीं दिखाते हैं, रुचि नहीं दिखा, फास्ट फूड और डिफरेंट टाइप्स के फूडों में इंटरेस्ट दिखाते हैं जो कि बच्चों के स्वास्थ्य के लिए प्रॉपर नहीं है। अतः बच्चों में भोजन के प्रति रुचि को डेवलप करने के लिए बच्चों के लिए भोजन के प्रति इंटरेस्ट डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। भोजन में पाए जाने वाले विभिन्न पोषक तत्व विभिन्न रोगों से हमारे शरीर की रक्षा करते हैं तथा शरीर को स्वस्थ बनाए रखने के लिए हमारा सहायता करते हैं। बच्चों की जो ग्रोइंग स्टेज होती है उस स्टेज में बच्चों की बोन्स, मसल्स ये सारी चीज़ें डेवलप होती हैं। अतः इनको सुदृढ़ बनाने के लिए बच्चों की रुचि खाने के प्रति बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। भोजन से मनुष्य सभी भोजन की आवश्यकता से अनुसार पोषक तत्व उपस्थित होते हैं जिससे वो हमारी बॉडी में जाते हैं और हमारे को एनर्जी देते हैं। फॉर एग्जांपल, भोजन हमारे लिए किन किन फंक्शनों में ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे शारीरिक कार्य के लिए, शारीरिक रूप से हम जितने भी कार्य करते हैं उनके लिए, उन कार्यों को प्रॉपर करने के लिए हमारे को एक एनर्जी की आवश्यकता होती है जो कि हमारे को भोजन से, फूड से मिलती है। और ये सब इस सारे कार्यों को करने के लिए हमारी जो एनर्जी वेस्ट होती है, उसमें छोटे छोटे मसल टिश्यूज़ कितनी टूट फूट होती है बॉडी के अंदर एनर्जी देने के लिए। उस टूट फूट की मरम्मत फ़ूड करता है। ऊर्जा उसके बाद, उसकी वजह से हमारे को ऊर्जा प्रदान होती है, जिससे हम उस वर्क को प्रॉपर करते हैं। अतः बच्चों को भोजन के प्रति रुचि के लिए ज़रूरी है कि बच्चों के भोजन में कार्बोहाइड्रेट होना, बैलेंस डाइट देना। बैलेंस डाइट का, बैलेंस डाइट से बच्चों को डेवलपमेंट, बच्चों की बॉडी की डेवलपमेंट करना। भोजन बनाते समय भोजन के पोषक तत्वों को नहीं जलाना चाहिए। और जैसे हमारा शरीर प्रतिदिन चार हज़ार ग्राम कार्बन और दो सौ पचास नाइट्रोजन को की आवश्यकता होती है। अतः इसकी पूर्ति के लिए हमारे को ज़रूरी है कि हमारे को भोजन में बैलेंस डाइट लेना, लेनी चाहिए। अलग अलग पौष्टिक आहार और विटामिन लेने चाहिए और बच्चों को इसके प्रति रुचि को बढ़ाना चाहिए। नेक्स्ट आता है वर्क। विशेष लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए शारीरिक या मानसिक श्रम की अपेक्षा वाली कोई वस्तु या काम। वैसे तो व्यक्ति अपनी बेसिक नीड के लिए कुछ न कुछ कार्य करते रहते हैं, जिसको हम वर्क कहते हैं। कुछ लोग ऑफ़िस जाते हैं, कुछ लोग खेतों में काम करते हैं। ऐसे डिफरेंट टाइप्स की एक्टिविटी व्यक्ति अपने जीवन यापन के लिए करता है, जिसको हम वर्क के नाम से संबोधित करते हैं। लेकिन बच्चों को वर्क कल्चर डेवलप करने का मेन उद्देश्य है कि वो विशेष लक्ष्य की प्राप्ति के लिए काम करना सीखें और काम करने की महत्व को जानें। जैसे बच्चे जब छोटे होते हैं तो उनमें अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए हम वर्क कल्चर जैसे सिस्टम को डेवलप करते हैं। जैसे बच्चा स्कूल जाता है, स्कूल जाने पे टीचर उन बच्चों को काम देते हैं और वो काम करते हैं। बच्चों को काम करने का शौक़ तो होता है, लेकिन कैसे होता है? जब वो बच्चा खुद करना चाहता है या किसी को देखता है या उस एक्टिविटी को ऑब्जर्व करता है। लेकिन अगर उसी कार्य को पेरेंट्स या कोई बड़ा व्यक्ति कराने की कोशिश करे तो बच्चा इंटरेस्ट शो नहीं करता है। यानी कि बच्चा उस काम को तब करता है जब वो खुद इंजॉय फील करता है, लेकिन उस कार्य को तब नहीं करता है जब उसमें इंजॉय फील नहीं करता है। बच्चे माँ बाप और टीचर के दिए हुए कार्य में रुचि दिखाते हैं, पर लेकिन उतना नहीं दिखाते हैं। वो कार्य सिर्फ़ डर के मारे करते हैं। लेकिन हमारे को बच्चों से कार्य करने की प्रति रुचि को डेवलप करने के लिए, उस कार्य की महत्व के लिए, उस कार्य के प्रति उनका लक्ष्य लक्ष्य विशेष लक्ष्य डेवलप करने के लिए ज़रूरी है कि बच्चों को वर्क ऐसे देना चाहिए जिसमें बच्चे इंजॉय फील करें और ख़ुद को प्रसन्नतापूर्वक महसूस करें और उसको करने की कोशिश करें, जिससे बच्चों में कार्य करने की हैबिट्स डेवलप हो सके और उस कार्य करने के लिए वो खुशी होकर उस कार्य को करते रहें और अपने विशेष लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आगे अग्रसर रहें। नेक्स्ट आता है play. खेल किसी कार्य में एक प्रकार का मनोरंजन है। दूसरा, खेल रचनात्मक क्रियाओं की अभिव्यक्ति होते हैं। तीसरा, यह प्रसन्नता तथा संतोष प्रदान करता है। खेल किसी भी कार्य को करने में मनोरंजन है, यानी कि हम कोई भी कार्य करते हैं जीवन शैली में, उस कार्य को करने में अगर आपको मनोरंजन महसूस होता है तो हम उसको खेल के रूप में देखते हैं। खेल एक रचनात्मक क्रिया की अभिव्यक्ति है। खेल एक रचना है जो आपको ऐसी रचना है जो आपको डिफरेंट टाइप की एक्टिविटियों की अभिव्यक्ति होने के बाद आपको प्रसन्नता महसूस कराती है। यह प्रसन्नता या संतोष प्रदान करता है। जब हम खेल खेलते हैं तो हमारा जो ध्यान होता है उसी प्रसन्नता, उसी मूवमेंट है, उसी संतोष में अग्रसर रहता है, जिसकी वजह से हमें, हमारे को प्रसन्नता महसूस होती है। खेल बालकों की एक स्वाभाविक प्रवृत्ति है। स्वाभाविक यानी कि एक नेचुरल देन नेचुरल देन है। खेलों के द्वारा बालक के शारीरिक, मानसिक तथा इमोशनल डेवलपमेंट के साथ साथ उसका सामाजिक विकास भी होता है। इसके साथ साथ खेलों का बालकों की ग्रोथ डेवलपमेंट में एक महत्वपूर्ण योगदान रहता है, जिससे बच्चे डेवलप होते हैं और बच्चों की ग्रोथ प्रॉपर होती है। खेल आनंदपूर्वक स्वाभाविक रचना है, जिसमें बच्चे स्वाभाविक रूप से एक आनंद महसूस करते हैं और खुशी महसूस करते हैं। अक्सर केवल मनोरंज, मनोरंजनात्मक या उसके पीछे बच्चों के आम व्यवहार को उजागर करने के लिए खेल का एक महत्वपूर्ण रोल रहता है। बच्चों को शारीरिक रूप से हेल्थी रखने के लिए और स्ट्रांग बनाने के लिए play या खेलना बहुत ज़रूरी है। बच्चे खेलों के माध्यम से नई नई बातें सीखते हैं। खेलने से उनका साहस, आत्मविश्वास बढ़ता है, सहयोग की भावना बढ़ती है, धैर्य, ईमानदारी, निष्ठा जैसे गुणों का भी विकास होता है। बाकी बच्चे तनाव मुक्त होते हैं, बच्चों को उत्साह बढ़ता है, बच्चे निरोगी रहते हैं, मानसिक और मानसिक एकाग्रता भी बढ़ती है, बच्चों में कार्य करने की क्षमता बढ़ती है, बच्चे शारीरिक रूप से फिट रहते हैं, बच्चों में किसी प्रकार की डिजीज़ नहीं होती है। अतः इतने महत्वपूर्ण कार्य खेल के माध्यम से होते हैं। बच्चों में खेल के प्रति रुचि स्वाभाविक रूप से होती है और वो उस एज में ज़्यादा होती है। अगर आज के इस प्रेजेंट टाइम में, इस वातावरण में बच्चे ज़्यादातर खेल के प्रति ध्यान ना देके इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम की तरफ़ को बढ़ावा दे रहे हैं, जिसकी वजह से बच्चों की ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पा रही है। ना बच्चे फ़िज़िकल रूप से ग्रो कर पा रहे हैं, ना ही मानसिक रूप से ग्रो कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से बच्चों की रुचि खेलों के प्रति कम होती जा रही है। लेकिन बच्चों को अगर हम उन शारीरिक रूप से, फ़िज़िकल रूप से या ऐसी व्यवहारिक रूप से बच्चों को खिलाने की कोशिश करें तो बच्चों में बच्चों में ये रति, रुचि प्रतिरुचि बढ़ती जाएगी। नेक्स्ट आता है मिड डे मील, जिसको मध्यांतर भोजन कहते हैं। मध्यांतर भोजन जो स्कूलों में तथा स्कूलों, सरकारी स्कूलों में तथा सरकार द्वारा अनुदान, अनुदानित स्कूलों में दिया जाता है, जिसमें बच्चों को नर्सरी से लेके एट्थ स्टैंडर्ड तक ये भोजन सरकार द्वारा मुफ़्त में दिया जाता है, उसे हम मध्यांतर भोजन कहते हैं। जैसे कहा है, मध्यांतर भोजन जो कि स्कूल में बच्चों को दोपहर के समय दिया जाता है, जो कि फ़र्स्ट से लेके एट्थ स्टैंडर्ड तक दिया जाता है, उसे मध्यांतर भोजन कहते हैं। बच्चों के स्वाभाविक रूप में इसके प्रति रुचि रुचि का मेन उद्देश्य है कि बच्चे उस चीज़, मध्यांतर भोजन को लें, जिसकी वजह से बच्चों का पोषण प्रॉपर हो सके, बच्चों की ग्रोथ प्रॉपर हो सके, बच्चों की डेवलपमेंट हो सके, क्योंकि उस स्टेजेस में बच्चों की कार्य करने की और सीखने की और की क्षमता ज़्यादा रहती है, जिसके लिए बच्चों की एनर्जी ज़्यादा यूटिलाइज होती है और ऐसी टाइम में बच्चों की एनर्जी ज़्यादा यूटिलाइज होती है और ऐसे भी ग्रोइंग स्टेज होती है तो ऐसे टाइम में बच्चों को भोजन की बैलेंस डाइट की ज़्यादा नीड होती है। ऐसी आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए मिड डे मील को बच्चों के लिए प्रति रुचि बढ़ाने के लिए और बच्चों को भोजन के प्रति रुचि बढ़ सके, इसलिए इस चीज़ को शुरू किया गया है। Thank you.